क्या SHOAIB AKHTAR NEPAL TEAM का बॉलिंग COACH बनने वाले हैं या Waqar Younis NEPAL TEAM का बॉलिंग COACH बनने वाले हैं या Wasim Akram बॉलिंग COACH बनने वाले NEPAL TEAM का? क्या है तीनों खिलाड़ी में से कोई ना कोई खिलाड़ी कोचिंग करने वाले हैं NEPAL TEAM का? हर कोई ये बातें कर रहा है। सोशल मीडिया में ऐसा वीडियो और ऐसा फोटो वायरल हो रहा है कि NEPAL TEAM को SHOAIB AKHTAR, Waqar Younis, Wasim Akram किसी ना किसी खिलाड़ी को NEPAL TEAM लेगा, उनको कोचिंग में डालेगा। उसमें से तीन में से किसी ना किसी खिलाड़ी को नेपाल को लेना चाहिए, उनको कोचिंग कराना चाहिए। बॉलिंग COACH NEPAL TEAM का सख्त ज़रूरत है, किसी ना किसी तीनों में से एक ना एक को लेना चाहिए, हायर करना चाहिए, ऐसा हर कोई बातें कर रहा है। देखिए भाई, ये लोग अच्छे हैं, बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, नो डाउट बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी है, लेजेंड खिलाड़ी हैं। जैसे NEPAL TEAM अभी हार के आ रहा है, बॉलिंग COACH NEPAL TEAM हार के आया हुआ है। जो सीरीज चला था लीग टू का, ट्राई सीरीज का जो सीरीज चला था नेपाल, नामीबिया और नीदरलैंड का, उसमें NEPAL TEAM का परफॉर्म अच्छा नहीं हुआ, बॉलिंग हमारा अच्छा नहीं हुआ। मैं मानता हूँ NEPAL TEAM बॉलिंग अच्छा नहीं हुआ, लेकिन इतने बड़े लेजेंड को लाना NEPAL TEAM शायद नहीं ला सकता है। इसलिए नहीं ला सकती, बजट नहीं है ना यार। बजट तो भी देखना पड़ेगा NEPAL TEAM को ना, नेपाल कैन बोर्ड को देखना पड़ेगा ना बजट उनके पास कितना है ना। ये कोई छोटे मोटे खिलाड़ी नहीं है ना यार। ये कि आप बोल दिए कि भैया आ जाइए, आप कोचिंग कीजिए हमारी टीम को, वो आ जाएंगे, नहीं ना यार। उनका कुछ फीस होगा, उनका कुछ ना कुछ पैसे होंगे, कितना पैसे लेंगे, कितना वो पैसा चार्ज करेंगे, उसके बाद NEPAL TEAM ले सकता है ना। फिर इतने बड़े लोग को लाना या उनको लेके आना, इतने बड़ा रकम देना, मोटी रकम देना, शायद मेरे ख्याल से NEPAL TEAM नहीं कर सकता है, ना नेपाल बोर्ड कर सकता है। कुछ मैचेस अगर कोई टीम हार जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि NEPAL TEAM खराब है या कोई टीम खराब है, ऐसा नहीं होता है गाइस। जब रिजल्ट मिलता है तो हम लोग खुश रहते हैं, जब हार जाता है तो हम लोग दुखी हो जाते हैं। सही बात है कि NEPAL TEAM का हालिया परफॉर्म अच्छा नहीं है, गेंदबाजी अच्छा नहीं हुआ, कोचिंग लाना चाहिए, एक गेंदबाज COACH होना चाहिए, किसी ना किसी को हायर करना चाहिए। या आप लोग की बातें सही, मैं भी मानता हूँ कि एक COACH होना चाहिए, बॉलिंग COACH होना चाहिए, लेकिन ये कह दो कि आप Waqar Younis को ले आओ, SHOAIB AKHTAR को ले आओ, Wasim Akram को ले आओ, तो शायद मेरे ख्याल से नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता है। जो पॉसिबल नहीं उसको बात करें फायदा नहीं है कि उनको ले आया जाए, कोचिंग करे, बॉलिंग COACH बन जाए, ऐसा नहीं हो सकता, मेरे ख्याल से नहीं हो सकता है। हो सकता है कि लाए, लेकिन मेरे ख्याल से उतना बजट नेपाल के पास नहीं है कि उनको लेके आए और बॉलिंग COACH बनाए, ऐसा नहीं हो सकता। हो सकता है फ्यूचर में आने वाले टाइम में हो सकता है कोई ना कोई बॉलिंग COACH लेके आए, क्योंकि वो लोग शायद ना आए, जिसका नाम ले रहा हूं मैं, Wasim Akram हो गए, Waqar Younis हो गए, SHOAIB AKHTAR हो गए, शायद ये लोग को ना लाए, किसी ना किसी को बॉलिंग COACH लाए, हायर करें, करना भी चाहिए, मैं मानता हूँ करना भी चाहिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए, तैयारी के लिए। हो सकता है कोई ना किसी ना किसी को हायर करे, कहीं ना कहीं से हायर करे, लेकिन इतने बड़े लेजेंड को शायद मेरे ख्याल से हायर ना करें। अगर हायर कर ले तो बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है NEPAL TEAM के लिए यार, कि NEPAL TEAM और ग्रो होगा, NEPAL TEAM बॉलिंग अच्छा ग्रो होगा और स्किल मिलेगा, नए नए टेक्निक मिलेगा, बॉलिंग करना और अच्छे से हमारा इंप्रूव हो जाएगा। फिर गाइस ये जो बातें सुन रहे हो मेरे ख्याल से ये पॉसिबल नहीं है, नहीं ऐसा हो सकता है। हमें मानता हूं कि एक बॉलिंग COACH चाहिए, बॉलिंग COACH बहुत सख्त जरूरत है NEPAL TEAM को, क्योंकि जिस हिसाब से NEPAL TEAM खेल के आया है हालिया, बॉलिंग हमारा अच्छा नहीं हुआ, बॉलिंग की वजह से हम लोग को NEPAL TEAM को हार मिला है। लेकिन आप जो बातें सुने हो, ये तीनों खिलाड़ी का नाम मैं जो लिया हूँ, हो सकता है वो लोग ना आए, हो सकता है नेपाल कैन बोर्ड वो लोग को ना अफोर्ड कर पाए, मेरे को ऐसा लगता है। हो सकता है अफोर्ड कर ले, कर लेगा तो अच्छी बात है, हम लोग खुश हो जाएंगे, हो सकता है अफोर्ड कर ले, लेकिन मेरे को नहीं लगता है गाइस कि वो तीनों खिलाड़ी में से किसी ना किसी खिला कोई ना कोई खिलाड़ी बॉलिंग COACH नेपाल का बन बने, ऐसा हमको नहीं लगता है। आप लोगों को क्या लगता है, जो बातें निकल के आए सही बात है कि Wasim Akram या Waqar Younis या SHOAIB AKHTAR आने वाले हैं नेपाल में कोचिंग करेंगे, बॉलिंग COACH बनने वाले हैं, नया कोच नेपाल को मिलने वाला है, आप लोग को क्या लगता है? तो मैं सोचा आप लोग से राय लेता हूं, आप लोग को क्या राय है कि कोई बॉलिंग COACH लाना चाहिए? लाना तो चाहिए बॉलिंग COACH, तो इसमें से तीनों में से कोई ना कोई आने वाला है गाइस। आप लोग क्या लगता है तो अपना राय दे सकते हो, आप कमेंट कर सकते हो। आप लोग क्या लगता है तो मैं आप लोग को बस छोड़ देता हूँ। फिर गाइस हमको नहीं लगता कि ऐसा होने वाला है। फिर बॉलिंग COACH NEPAL TEAM को चाहिए, क्योंकि NEPAL TEAM हालिया अच्छा करके नहीं है, हालिया मैच अच्छा नहीं खेला हुआ है, लगातार NEPAL TEAM को हार मिला हुआ है। बॉलिंग COACH जैसे एक बॉलिंग COACH होना चाहिए, जरूरी है बॉलिंग COACH NEPAL TEAM को अगर और ग्रो करना है, NEPAL TEAM को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अच्छा करना है तो एक बॉलिंग COACH सख्त जरूरत है NEPAL TEAM को, और कैन बोर्ड को लाना भी चाहिए, लाना भी चाहिए। गाइस वीडियो अच्छा तो लाइक भी करो, सब्सक्राइब भी करो, फॉलो भी करो। Thank you for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।